नमस्कार, आप देख रहे हैं प्रतापगढ़ फिटनेस, हम हैं राम कैलाश यादव। आज के इस वीडियो में बात करने वाला हूं तंबाकू किस समय ज़्यादा नुकसान करता है, कब वो ज़्यादा नुकसान करता है। दो ऐसा होता है पॉइंट, दो कारण से तंबाकू अधिक नुकसान करने लगता है। तो सारी चीज़ें वीडियो में बताऊंगा, वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। देखो, पहला पॉइंट जो आता है, बहुत नुकसान कब करता है, अधिक नुकसान। जैसे कुछ लोग हैं तंबाकू खा के लेट जाते हैं, तो मुंह में भर लिए और लेट गए। लेट जाने से क्या है, उसका जो उगार होता है हमारे लार के ज़रिए, वो तंबाकू का जो असर होता है हमारे, ऐसे लीलते हैं थूक को हल्का हल्का, तो अंदर शरीर में जाता है, वो अधिक नुकसानदायक होता है। उससे क्या क्या दिक्कत होती है, जैसे आप तंबाकू खा कर लेट जाते हैं तो क्या है कि तंबाकू का जो उगार होगा उसका असर होगा आपके यहाँ गले में, ऐसा कुछ फंसा हुआ है, हमेशा खा खा करोगे, ऐसे करते रहोगे, खराश बनी रहेगी और यहाँ आपको छाले अंदर निकल जाते हैं। जब भी आप ऐसे जीभ से देखते होंगे तो किनारे किनारे छाले पड़ जाते हैं। तो क्या है कि जो तंबाकू खाकर लेट जाते हैं ना, तो लेटने की वजह से यहाँ गले हमारे खराश पकड़ लेती है और अंदर छाले पड़ जाते हैं, क्योंकि तंबाकू का उगार बहुत तेज़ी से हमारे शरीर के अंदर प्रवेश करता है। भले हम थूक देते हैं, लेकिन जब लेटते हैं तो बहुत ज़्यादा जो है हमारे शरीर के अंदर तंबाकू जाने लगता है, निकोटीन की मात्रा ज़्यादा होने लगती है। ये हमारे शरीर को बहुत जल्दी नुकसान करता है। इसके कारण आप खाना भी कम खाएंगे, भूख नहीं लगेगी, गले में खराश रहेगा, खांसी आ सकती है और गले में जो छाले हैं वो भी देखने को मिल सकते हैं। यहाँ तक आपकी तबीयत भी ख़राब हो सकती है। दूसरा पॉइंट, ऐसा देखा जाता है लोग तंबाकू खाने के बाद जैसे तंबाकू खाते हैं, कुछ चीज़ और खाने के लिए आ जाता है तो तंबाकू तुरंत थूक करके उसको खाने लगते हैं। तो जब तुरंत तंबाकू थूकने के बाद आप खाना खाने लगते हैं या कोई चीज़ें खाते हैं तो आपके मुंह में तंबाकू रहता है, उसका असर रहता है, सही तरह से तुरंत साफ नहीं होता। इसके लिए जब भी आप तंबाकू खाते हैं, अन्य कोई चीज़ खाना है तो तंबाकू थूक दीजिए, मुंह धुल लीजिए, पानी से कुल्ली कर लीजिए, उसके तीन से चार मिनट बाद ही कुछ खाएं। अगर इसके बीच में आप खाते हैं तो भी तंबाकू का असर आपके शरीर में जाता है, जो हानिकारक और नुकसानदायक होता है। बहरहाल तंबाकू तो आप चाहे कुल्ली कर लें, चाहे तंबाकू खाने के बाद नहीं लेटते हैं तो भी आपको नुकसान करता है। देखो, तंबाकू चीज़ ही ऐसी है, स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है। अगर इसे छोड़ सकते हैं तो छोड़ दीजिए, बहुत अच्छा है। अगर आपकी आदत बन गई है तो भी छोड़िए, ये सेहत और स्वास्थ्य के लिए बिल्कुल ठीक नहीं है। लेकिन जो नुकसानदायक होता है, अधिक और ज़्यादा जल्दी नुकसान करता है, यही दो कारण आता है सामने। तो इसके लिए तंबाकू तो बिल्कुल मत खाइए, वो नुकसानदायक है, हानिकारक है, आपका स्वास्थ्य अच्छा नहीं रहेगा। तो हमें उम्मीद है कि आप लोग समझ में आ गया होगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें।